आप सभी को मेरा नमश्कार दोस्तो FCA AG3 का जो एक्जाम है वो जल्दी स्टार्ट होने वाले हैंके तो ये वीडियो में आपके लिए लिखे आया हूँ हमने कुछ एक वीडियोस FCA के अल्रेडी बना रखें प्रिपरेशन को लेके जैसे जो जनरल स्टेडी कैसे प्रिपेर करनी इसको लेके दो वीडियोस हमारे चैनल पर डले वे इसके लावाद दो टॉपर टॉप डले वे जो सबको देखना चीए एक विकास पूनिया का और एक साक्षी जैने का अगर आप इस चार वीडियोस देख लोगे तो आपको पूरा ढंग से समझ आ जाएगा कि इस पेपर को निकालना कैसे है और FCA के बारे में भी आपको काफी कुछ नई चीज़े पता चलेगी लेकिन एक चीज में आपको बताना चाहता हूँ कि इसका आखरी बार नोटिफिकेशन आया था मेरे खाल से around February 2019 में उसके बाद ही अभी सितंबर 2022 माहा है तो लगबग 3.5 यानि 3.5 साल बाद इसका नोटिफिकेशन आया है बहुत सारे कारण है कि FCA अपना नोटिफिकेशन हर साल क्यों नहीं निकालता है क्योंकि FCA के अंदर क्या है कि जो बच्चे जॉब छोड़ते हैं वो बहुत कम मिलते हैं दूसरी चीज इनको workforce की requirement थोड़ी कम रहती है दूसरे sector के comparison में क्योंकि इनकी branches वगर इतनी जादा आपको सब जगे नहीं मिलेगी इनका काम थोड़ा अलग तरीके का होता है इनका ऐसा नहीं है कि आपको दिन बर public dealing करनी है बैंकिंग की तरह है या आपकी financial risk है या एकी city man की 15-20 branches है जैसी SBA अगरे की या दूसरे banks की होती है तो इसलिए ये जो opportunity है FCA की ये मान के चलो कि अगला notification जो है FCA का वो लगबग 2-3 साल बाद ही आएगा क्योंकि एक बार अगर trend ये ही बोलता है कि FCA अपना notification निकालता है तो उसके बार next notification लाने में वो लगबग 3 साल का वक्त लगाता है तो इसलिए मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि अगर आप अपनी preparation कर रहे हैं अभी FCA की तो थोड़ा सा अपनी preparation को 10% जादा effort दे क्योंकि ऐसे मौके बार-बार नहीं आते है FCA जैसी organization के अंदर job लेने के तो अभी जिन बच्चों ने form भर रखा है उनको मेरा बहुत-बहुत best of luck साथ ही मैं बोलना चाहूँगा कि इसे एक तरह से last opportunity मान के चले FCA की क्योंकि अगर मालनों यहाँ चूग जाते हैं तो फिर यह जरूर है कि आपकी दूसरी जगे job लग सकती है नहीं भी लग सकती लेकिन FCA की job जो है वो बहुत अच्छी है आप चाहे तो हमारी दोनों interview महां जाके देख सकते हैं तो इसलिए इस बार अगर हम चूग गे तो अगला जो आपका chance है वो लग बहुत-बहुत best of luck और अपनी तयारी अच्छे से start रखे और अपने आपको थोड़ा push करे एक्स्ट्र एपड़ दे ताकि AG3 का जो खासकर की पेपर है जिन्होंने डिपो कैडर, जनरल कैडर, टेक्निकल कैडर और अकाउंट्स कैडर ये जो फॉर्म निकले हैं इसके अंदर जिन्होंने भर रखा है AG3 का वो अपनी preparation बहुत अच्छे से करें और बहुत अच्छे से पेपर देके आएं आप सभी लोगों को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद